आज किस वीडियो के तन हम लोग डार्क सिनेमेटिक इंट्रो बनाना सिखेंगे अपने फिल्म और ना इन सॉफ्टरे के जरीए तो स्टाट कर देए वीडियो को यह बहुत दा मसदार की जिन की वीडियो जाड़ी देले के आगे जाना से पहले लाइक कर दो चैनल वीडियों सब्सक्राइब करके बेले को लाजमें दोबाद हो ताकि है आप लोग हमारे चैनल के उपर इसी तरह की वीडियो देखने को मिलती रहे हैं अब वीडियो को हम लोग फटा पटा से स्टार्ट कर लेते हैं और यहां पर अगर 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 मेरे स्क्रीन को अपर देखो तो य यहां पर डेक्स्ट्रोप करता हूं और यहां पर हमारे इस फाइल पैकेज के अंदर आप लोगो कुछ चीज़ें देखने को मिलेंगी जिसके अनर आप लोगो को यहां पर प्रॉपिरेट का एक फाइल भी मिलेगी आप लोगो ने पढ़ नहीं है तो बढ़ लेना ठीक है अब यहां पर आप लोगो ने क्या करना है इसको बनाने के लिए सिंप्ली आप लोगो क्या करना है अपना फिल्मोरा 9 ओपन करना है और यहां पर अपने वो प्रजेक्ट्स ले आने जो मैंने यहां पर आप लोगो को दिये हैं ठीक है जो डिस्क्रिप्शन में आप लोगो जोके हमगों डबल क्लिक करते हैं इसके किस्टमाइजेशन करनी है और यहां पर हम लोग आप अपने चैनल का नाम लिख लिए अब आप यहां से इसकी राइटिंग म्हाजिक रखते हो झायो ऑप लोग यहां और यहां तो आप यहां से यह व 1 providers आप सरथ earlier तो मैंने यहां से वहली रaskत लिए और यहां पर इसके, हम लोग इसको align कर लिए आप में पर साइज और वोगयरा, जिपना बी चीज़ है, आप लोग इसको मुझीद कस्टमेज कर सकते हो, जितना आप लोगों को जूरूरत हो. तो मैं सिसका साइज 김ाश 56 पर रखुँ का ठीक कर ठेक और हम लोगada प्लकुला हाँ और यहां का निजो प्लॉगण है ठीक है और इसके डिस्टेंस को मतलब इसके साइज को भी आप लोग ने एड़ तक रिखना है यह इतना ही बहुत है अब नीचे से आप लोग ने इसका जो टैक्स शैडव है इसकी भी ओपैसिटी को तोड़ साब लोग ने कम कर लेना है मतलब 60 टक ले जो बहुत है और डि एसलिए मैं ने लगाता हूँ अब लोग जो पर बाए लोग ले प्ञाखे है और इहां से यहां इम्टर फील वला मैं ने दिया हो थीक है अब आप लोगों ने इस animation को पकड़ना है ठीक है और इसको अपने timeline के उपर वली तरफ लगा देना ठीक है और यहां से यही वला option स्ट्रेट करना है जो मैं हमेशा करता हूँ अब यहां पर आप लोगों ने क्या करना है यहां पर आप लोगों थर्ड नंबर पर ही multiple लेगा आप लोगों ने इसको multiple लेगा और इसके बाद आप लोगों ने जो आपका इंट्रो फिल वाला यानि कर लेटू है इसको आप लोगों ने अपनी footage के साफ़ से adjust कर लेना ठीक है अब हम इसको कर लेते हैं export अब लोगों ने क्या करना है simply close कर दो ठीक है इसको भी close करो और हमने desktop पे फाइल एक्सपोर्ट कर ली है अब उस फाइल को हम लोगों इंपोर्ट कर लेते हैं पने Filmora 9 के लिए और यहां पर हम लोग जाते हैं लेयर 1 के ओपर ठीक है आप लोग चाहो इसका size बड़ा भी कर सकते हो चोटा भी कर सकते हो ठीक है आप लोग स्पीर अंड रोलेशन में जाकर यहां पहले ही starting में ही आप लोग कर सकते हो अब यहां पर आप लोगों को पास intro background है स्क्रीन के ओपर ठीक है और अब मैं हम इसको प्ले करते हैं तो आप लोग देखना यह effect कितना जादा प्यारा लग रहा है अब यहां पर आप लोग ने sound effect लगाना है sound effect आप लोगो मैंने यहां पर दो दी हैं आप लोग इनमें से जो मर्जी यूज़ कर सकते हो तो मैं यहां से sound effect 1 पकड़ता हूँ और यहां पर नीचे लगा देता हूँ ठीक है तो अब यहां पर sound effect के हम लोग size को भी उतना ही रख लेते हैं अब यहां पर आप लोग इसको play करके दिखाता हूँ से बनाया गया हूँ तो आप लोग वीडियो अच्छे लगी ठीक है अगर आप लोग वीडियो थोड़सी helpful लगी तो इस वीडियो को लाइक करतो उसके लिए चैनल के लिए सब्सक्राइक के लिए रेकम को लाजब निस दुबाद हो अगर आप लोग हमारे चैनल के उपर इस तरह की वीडियो देखने को मिलती रहें वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया थैंक्स अलोट एंड गुडबाई